मकर सकरान्ति का जो दिवस है वो कोई साधरन नहीं आप लोग दान करते हो मकर सकरान्ति कित्ती चीज़े दान करते है और स्वागन माताओं को देते हैं क्या देते हैं कित्ते देते हो तेरा चौदा कित्ते है है चौदा कौन से पुराण में लिखा है कि चौदा चीज देना करिए भगवान विष्णु ने पूछा वाते बोलिए देव शी नारत क्या चाहते हैं चाहते क्या हो वह बता हो महाराज है हमें इतना सा बता दो शिव जी कि यहां जाते हैं तो पहले उनके द्वारपाल से पूछना पढ़ता है अंदर जाने के लिए ब्रह्मा जी कि यह जा र्में टोंब दिव हैं घृता है हम जितनी भी जगा जाते हैं तो उन्हां कोई को शुब रच Nemus 주는 अंदर जाने के और पूझ है। वह Noические नारफ कर रहे हैं नारेन से कुछ ऐसी क्रिपा पर दो कि कि हमें किसी से आग्या लेना ही नहीं पड़े भगवान विश्णु तो उनकी बात को बस थोड़ा ससुने और अंदर चले गए नारजी को लगा हमारा तो कोई जवाब भी नहीं दिया नारजी वहीं पर टिक गए खड़े रहे नाम जाब करते हैं विश्णु बापिस आए और देवरिशी नारज से कहाए काम करो जब सूरी मकर में प्रवेश करते हुए उत्रायन की और जावे उस घड़ी उस पल में देवरिशी नारज तुम चवधा वार भगवान के नाम का शिव नाम का दान दे देजिए भगवान नारेन के नाम का राम नाम का खुष्ण नाम का दान दे देजिए अब देखो यह नहीं लिखा कि प्लास्टिक का डबा दू समझ लेना जीजियों है अच्छे से से कि लोगों ने दान को कितना भरिष्ट कर दिया वो बताया जाए अगनी पुराण में यह नहीं लिखा कि तुम प्लास्टिक की चाय की चन्नी दो चवधा बाल्टी दो चवधा यह प्लास्टिक का डबबा दो चवधा यहां पर यह नहीं लिखा है कुझी हो यह क्या लिखा अगनी पुराण में कि मकर सक्रांती के दिन जब सूरी उत्राइन भाव में प्रवेश करें मकर में जावे उस समय पर देवरिशी नारत तुमारे मुख से अगर चवधा वार भगवान के नाम का दान चवधा जीवों को दे आओगे तो किसी भी देवता के पास जाओगे तुम्हें परमीशन की जिरुत नहीं पड़े तुम्हें प्रवेश करना हो तो तो उसके लिए कहाई मकर सगरांती पर दान दो तो किस चीज का दान देना है मारा प्लाश्टिक का डबा नहीं बालती नहीं चन्नी नहीं किस चीज का ना तो कहा अगर देवर्शी नारत आप दान दे रहे हो तो चौधान नाम का दान दीजिए चौधा जीवों को नाम का दान दे दो भगवान के नाम का भजन और अगर संसार के लोग दान दे तो किस चीज का तो कि अन्न से बड़ा कोई दान अन्न से बढ़ा कोई आगा अच्छा कई लोग कहते हैं कि सूरी की उत्तरायन का क्रम है ये क्रम है ये पूजन का क्रम है तिल्ली के लड्डू का क्रम है लड्डू बना लो तिल्ली का इसका क्रम है पर अगर इसकंद पुराण उठा तो इसकंद पुराण में अगर मकर सक्रान्ती के क्रम को यदी पढ़ोगे तो मालूम पढ़ेगा कि पूरे वर्ष में एक दिन ऐसा था जिस दिन भगवान शिप और नारायन ये दोनों इसलिए आज भी हिंदु धर्म में बुड़ के लड़तों तिल्दी के साथ मिलाते हैं क्यों उसका कारण कि शंकर और नारायन ये दोनों एक ही दिन एक ही पल गंगा का इस्तनान करने के लिए एक ही भगवान शिप लेखिए कितना कितना हमारे हिंदु धर्म में एक एक तिथी का एक वार का एक एक महत्र है उसको समझे मातालक्ष्मी भगवान नारायन और भगवान शिप को इस्तनान के लिए गुप्त रूप से ज्ञाक दिये तो भगवान विष्णु ने तिर्ची दृष्टी में मातालक्ष्मी को देखा तिर्ची दृष्टी तो मातालक्ष्मी को देखकर भगवान विष्णु शिवजी को देखे तो संकर भगवान ने का नारैन हमने देख लिया माराणी लच्मी जहां कर रही हमने बर दे दिया कि लच्छमी का एक नाम गुप्त लच्छमी रहेगा, यह छुपी रहेगी, और आज मकर सक्रांती के दिन नारायन और शिव का दर्शन इस लच्छमी ने करा है, पर जो गुप्त लच्छमी का दान दे देगा, उसके घर में कभी कोई बड़ी बिमारी प्रविश नहीं करेग कैंसर जैसा रोग, फिटनी और लीवर का रोग नहीं हो सकता, आज भी नियम है कि मकर सक्रांती के दिन एक लट्टू बनाया जाता है गुड़ और तिली का, उसमें एक का सिक्का, दो का सिक्का या कोई लच्छमी उसमें फसा दी जाती है, और लट्टू को पेक करकर किसी म संद्र में दाम दे दिया जाता है, उसको कहते हैं गुप्त लच्छमी जिससे घर में कोई बड़ी बिबारी प्रविश्चन है, वो केवल मकर सक्रांती कोई होता है, काते हैं मकर सक्रांती है, जिस समय पर कल सूरी उतराइन आ जाए, और पहले दिन उतराइन के दिन ही, जो समय होता है, शाम का, अगर कोई बच्चा पलंग पर बातरूं करता हो, गंदगी करता हो, सारी ओशदी कर ली, दवाई कर ली, और या बच्चा रातरी को उठकर चिड़चिड करता हो, या रोता हो रात भर, महराज उसके लिए, या माता के इस तनों में बच्चे को पि प्रायन आ रहा है, मकराशी के अंतरगर, तो शाम के समय पर मकर सक्रांती के दिन, गुड़ को पानी में मिलाकर, शिवजी पर लेपन कर दो, उसी हाथ को, बच्चे को मंदर के बाहर चटा दो महरा, फिर वो पलंग पर कभी गंदगी नहीं करेगा, महरा, जिस नारी का, इस जो बच्चा रात्री को रोता हो, जाग जाता हो, उसको भी अगर वहाथ चटा दिया जाए, तो वो काम करता है, ये कल के दिन करके देखना, बाद में बताना जरूर हो, शुगर वाले जीव, जिनकी शुगर उंची नीची हो रही हो, ज्यादा शुगर की परिशानी आ रह उनके लिए निवेदन है, काली तिल्ली कल, कल के लिए ये खास तोर्चे बाकी के शुगर के लिए उपाय बात में बता देंगे, पर कल के लिए जो करना चाहिए, जिनकी शुगर लेवल में नहीं आ रही हो, काली तिल्ली, शंकर भगवान के शिवलिंग पर समर्पित कर द तो और उस काली तिल्ली को जब शिव जी पर चड़ाएं तो महाराज हाट केश्वर महादेव का नाम लेना है और शंकर भगवान पर काली तिल्ली चड़ाते जाना है उसमें कंकर नहीं हो सफेद तिल्ली का एक भी दाना नहीं हो इसका ध्यान रखिए उस काली तिल्ली को करकर किसी को जलना चड़ाने देना उस समय पर जवाब शंकर जी को चड़ाए और भगवान शंकर की हाट किश्वर महादेव का इसमन करकर 108 गुद्राक्ष से मनके से माला जपलो पहीं शंकर चड़ी रंदन अतिली उसी तिली को पापिस कटोरी में उठा कर लिया तीन दिन त नामस्तो भ्याम